दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं बारवे पैलिकन किर्केट टूनामेंट के मैच के बारे में और यह मैच खिला गया था रहतक रोड जिम खाना और अजमल खान किर्केट क्लब के बीच में इसमें पहले बैटिंग करते हुए रहतक रोड की टीम ने 35 ओर में 7 विकेट के नुकसान पर 181 रन बनाए जिसमें श्रेष्ट यादव ने 56 रन की पारी खेली राहूल ने 34 रन बनाए और वो नौट आउट रहे लक्षे ने 30 रन की पारी खेली और वहीं पर अजमल खान की तरफ से प्रिंस ने गेंद बाजी करते हुए दो विक्टे 31 रन देकर अजमल खान की टीम ने इस टार्गेट को 34.2 वर में चेस किया 6 विकेट के नुकसान पर उन्होंने 185 रन बनाए और ये बहुत क्लोज गया मैच जिसमें हर्शित कुमार ने 62 रन की पारी खेली और वो नौट आउट रहे आरियन कुमार ने 34 रन बनाए वो भी न शर्मा जी मौजूद थे और मैन आफ दा मैच का अवार्ड मिला हर्शित कुमार को, फाइटर आफ दा मैच मिला श्रेश्ट यादव को और स्पेशल बैटिंग प्राइस दिया गया आरेन शर्मा को सूरज की नारंगी किरने जैसे ही द्वारका में पढ़ती हैं, परमार्थी की टीम उसको सुन्दर और सुच बनाने के लिए निकल पढ़ती हैं आईए इस प्रयत्र में कुछ कदम आप भी साथ चलें, परमार्थी प्रहरी बनें आज कल घेवरा क्रिकेट ग्राउंड में गुडविल क्रिकेट करप टूनामेंट 2019 चल रहा है और इसमें मैज था ब्राइट क्रिकेट क्लब और राजवेंशी क्रिकेट अकाडमी के बीच में जिसमें Bright Cricket Club की टीम ने पहले बैटिंग करते वे 392 रन बनाएं जिसमें से Bright Club के कैप्टेन अतुल सागी ने एक पहतरीन 244 रन की पारी खेली और ये 244 रन उने सिरफ 126 बॉलों में बनाएं जिसमें 30 चौके और 10 चौके शामिल थे और इसके साथ साथ उनकी टीम के अभिशेक कुमार ने 35 रन बनाएं मोहित कुमार ने 33 विशु मिश्रा ने 24 रन बनाएं और राजवेंशी क्रिकिट अकाडमी की टीम 48 रन पर ही अलाउट हो गई इसमें की ब्राइट क्लब की तरफ से गेंदबाजी करते हुए लोगान्थन ने 3 विक्टे ली 5 रन देकर प्रनफ खन्ना ने 2 विकेट ली 1 रन देकर सनी कुमार को 2 विकेट मिली 1 रन देकर विशाल वशिष्ट को भी 2 विकेट मिली 6 रन देकर इस तरह से ब्राइट क्रिक वीडियो के साथ हमें भेज सकते हैं